नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, आज हम माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की सातवीं क्लास की जो पुस्तक है उसका ज्योग्राफी का फोर्थ Chapter है जिसका नाम है भूमि। तो आज इसके बारे में हम बात करने वाले हैं, बहुत महत्वपूर्ण Chapter है। और इसके साथ ही जो लास्ट Chapter हमने पढ़ा था जल के बारे में, उसमें से आपको एक क्वेश्चन का जवाब देना है कि मृत सागर जो है वो कहाँ पर स्थित है, किन देशों के मध्य है, कहाँ है। तो एक तो क्वेश्चन आपको यह बताना है कि मृत सागर कहाँ है। दूसरा क्वेश्चन आपको यह बताना है कि पूरी धरती पर जो जल है उस जल का कितने परसेंट भाग पीने योग्य है। क्वेश्चन फिर से सुनिएगा, धरती पे जितना भी जल है उसमें से कितने परसेंट भाग जो है पीने योग्य है। तो ये दोनों क्वेश्चन का आपको कमेंट करके बताना है। और इसके साथ ही Video को पहले लाइक जरूर करें, शेयर भी करें। और एक इसके बारे में आपको जानकारी और बताते हैं जो लास्ट Video में था। ये मित्रों, जो लास्ट Video में हमने राजसमंद का पीपलांतरी गांव पढ़ा था, तो इसके बारे में एक फैक्ट और है और ये एग्जाम में भी आया हुआ है, मेरे उस टाइम माइंड में आया नहीं था। एक बच्चे ने कमेंट किया कि सर ये पिपलांत्री गांव की ये विशेषता भी है। क्या विशेषता है कि यहाँ बेटी के जन्म होने पे 111 पेड़ लगाए जाते हैं। कितने पेड़ लगाए जाते हैं? 111। किसी भी घर में बच्ची का जन्म होगा, लड़की का जन्म होगा, तो उस गांव वाले 111 पेड़ लगाएंगे। और ये जो बिटिया है यही बड़े होकर के और इनको अपना भाई मानती है इन वृक्षों को, और इनको राखी भी बांधती है। और मित्रों, इस गांव की और भी बहुत सारी विशेषताएं हैं, केवल ये एक ही विशेषता नहीं है। मतलब ये गांव के बारे में पानी की बहुत ज्यादा हो गई थी कमी यहाँ पे और पूरी तरह से बुरी स्थिति थी, लेकिन गांव के लोगों ने मेहनत करके और इस गांव को स्वर्ग की तरह बना दिया। फॉरेनर जो हैं वो भी जब यहाँ घूमने आते हैं राजसमंद में, इधर राजसमंद झील वगैरह देखने, तो इस गांव को देखने के लिए जाते हैं। तो बहुत सी विशेषताएं हैं। ये क्वेश्चन आया हुआ भी है, आप ध्यान में रखिएगा। आपको फिर से बता दूं कि कौन सा गांव है जहां बेटी के जन्म होने पे 111 वृक्ष लगाए जाते हैं, वो है राजसमंद का पीपलांतरी गांव। तो आज हम आगे बढ़ते हैं। भूमि के संदर्भ में भारतीय अवधारणा क्या है? जननी जन्मभूमि स्वर्गादपि गरीयसी। भारतीय ग्रंथों में मातृभूमि और मां को स्वर्ग में भी श्रेष्ठ माना गया है। भारतीय अवधारणा के अनुसार जो भी हमें देता है या जिससे मानव जाति के कल्याण के गुण समाहित है उसे देवता कहते हैं। इसलिए हमारे यहाँ जल देवता, वायु देवता, अग्नि देवता आदि शब्दों का प्रयोग किया गया है, लेकिन भूमि को माता का स्थान प्राप्त है। अन्न, वस्त्र, आवास संबंधी हमारी समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति कौन होती है, कौन करता है? धरती माता से।
और अतः धरती पर जन्म लेने वाले सभी जीवों का पालन पोषण कौन करती है? धरती माता ही करती है। तो इसलिए मित्रों, धरती को माँ कहा गया है, भूमि को हम माँ कहते हैं, क्योंकि माँ से माँ माँ होती है, तो माँ की बराबरी नहीं हो सकती, इसलिए माँ को माँ कहते हैं कि माँ क्या है कि माँ माँ है, तो इसलिए धरती को हम माँ कहते हैं। वर्तमान में अत्यधिक जनसंख्या वृद्धि के बावजूद भी धरती माता सबकी आवश्यकताओं की पूर्ति करती है। आपको एक बताता हूं, देखिए बॉर्डर फिल्म आई थी, आप में से सभी ने देखी होगी। बॉर्डर फिल्म में सने जो सुनील शेट्टी होता है वो एक फौजी का रोल करता है, बीएसएफ के अधिकारी का, भैरव सिंह का। तो जो सामने का कोई एक फौजी होता है दूसरा, वो यूं ही मिट्टी में लेटे होते हैं और अचानक कहता है कि ये मिट्टी बंजर है, यहाँ कुछ भी नहीं होता। तो इस बात पे सुनील शेट्टी नाराज हो जाता है और उसको कहता है कि धरती मेरी माँ है। वो सुना होगा आपने, काफी उस पर कई डायलॉग बने हैं। तो बड़ी अच्छी फिल्म है, नहीं देखी हो तो देखिएगा बॉर्डर फिल्म। तो मुझे वो डायलॉग बहुत ही अच्छा लगता है सुनील शेट्टी का, उसकी आवाज में। मैं बोल के भी दिखा सकता हूँ सुनील शेट्टी की आवाज में, लेकिन वो थोड़ा अच्छा नहीं लगेगा कि सभी कहेंगे सर क्या बीच में सुनील शेट्टी की आवाजें निकाल रहे हो, कभी सनी देओल की आवाजें निकाल रहे हो। वर्तमान में अत्यधिक जनसंख्या वृद्धि के बावजूद भी धरती माता सबकी आवश्यकताओं की पूर्ति कर रही है। कृषि करते समय इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि रासायनिक खाद और कीटनाशक दवाइयों के उपयोग से उत्पादन में वृद्धि तो होती ही है, लेकिन कालांतर में भूमि की गुणवत्ता में कमी हो जाती है। मित्रों, एक बार आपने इसमें जैसे मान लीजिए लोग ज्यादा उत्पादन के लिए क्या करते हैं, कीटनाशक दवाइयां देते हैं, और नहीं जानते तो यूरिया यूरिया टिकाते हैं। अब वो कितनी टिकानी है ये नहीं देखते, बस यूरिया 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 पिलाएंगे उसको। उसकी एक लिमिट होती है, उतनी देंगे तो वो फसल सही है, लेकिन अगर आपने बहुत ज्यादा दे दी तो वो खुद के लिए ही नुकसानदायक होती है। अब जैसे मैं आपको हमारे खेत का एग्जाम्पल दूं तो जैसे हमारे खेत में जब बाजरी होती है तो बड़ी मीठी बाजरी होती है और वो बिल्कुल शुद्ध बाजरी है, उसमें कुछ भी यूरिया कुछ भी नहीं है, उसमें होती कम है वो, क्योंकि ये यूरिया वगैरह देने से काफी ज्यादा होती है, लेकिन हम यूरिया वगैरह कुछ नहीं देते, देसी बाजरी होती है बिल्कुल ही, मतलब बहुत मीठी। तो मैं तो वो खा के मस्त रहता हूं। तो इतना ये इतनी मिठास होती है इनमें, और ये चीजें मिक्स करने के बाद में उसमें मिठास खत्म हो जाती है अनाज की, कोई स्वाद ही नहीं आएगा। तो भूमि को वनों से आच्छादित रखते हुए भूमि का हर प्रकार से संरक्षण और संवर्धन किया जाना चाहिए। अब ये एग्जाम्पल हैं, अब देखिए क्या कहानी है कि अनुपम अपनी छोटी बहन लक्ष्मी के साथ गेंद से खेल रहा था। उसने गेंद को ज़ोर से दूर फेंका। लक्ष्मी गेंद के पीछे दौड़ी, अनुपम भी पीछे पीछे भागा। गेंद शंभू काका के खेत में जाकर गिरी, खेत में सब्ज़ियाँ उग रही थी। शंभू काका नाराज़ हो गए। अनुपम लक्ष्मी को लेकर पास की बंजर भूमि पर जाकर खेलने लगा। ज़मीन उबड़ खाबड़ थी, खेलने का मज़ा नहीं आ रहा था। अनुपम ने गेंद को फिर से फेंका और दोनों गेंद के पीछे पीछे भागे। गेंद पेड़ों के झुरमुट में जाकर गिरी, आगे जंगल था, दोनों गेंद ढूँढने लगे। गेंद तो मिल गई, पर उन्हें जंगल में जानवरों का डर सताने लगा। वे वहाँ से भागे। आगे एक चारा गया था, वहाँ कांता काकी बकरियाँ चरा रही थी, लेकिन इधर उधर फेंकने से बकरियाँ डरकर बिखरने लगी। कांता काकी ने दोनों को भगा दिया वहाँ से। अब वे गाँव आकर के खेलने लगे। गेंद कमली बुआ की छत पर चली गई। देखिए कैसी कैसी कहानियाँ लिख रखी इसने। अब दोनों वहाँ से भी भागे। कोई ठीक जगह नहीं मिल रही थी, दोनों गाँव के स्कूल में बने खेल मैदान में पहुँचे। रविवार छुट्टी का दिन था, यहाँ कोई मना करने वाला नहीं था। उन्हें अच्छा लगा, खूब खेले और खूब मज़ा आया। कहानी में आपने पढ़ा कि अनुपम खेलने के लिए अलग अलग जगह किया। ये बताना क्या चाहता है कि ये सभी क्या है? भूभाग है। सबके अलग अलग उपयोग हैं, कहीं चारा गया है, कहीं खेलने का मैदान है, कहीं कांता का की बकरियाँ चरा रही है, कभी कमली बुआ छत पर जा रही है। तो ये बताना ये चाहता है कि सब भूमि है, प्रकार अलग अलग हैं। यदि आप गाँव में रहते हैं तो वहाँ भूमि का उपयोग अलग तरह का होगा। गाँव के अधिकांश भूभाग का उपयोग कृषि, चारागाह और तालाब के रूप में होता है, जबकि नगर या शहर में आवासों, कार्यालय, उद्योग, परिवहन या बाग बगीचों आदि में। इस तरह पहाड़ी क्षेत्रों में भूमि का उपयोग खनन, वन, पशुचारण आदि कार्यों में होता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि अलग अलग जगह भूमि का उपयोग अलग अलग तरह का होता है। अब कौन से हैं इसके उपयोग? किसके सबसे पहला आता है वन भूमि। वह विस्तृत भूभाग जो प्राकृतिक वनस्पति से ढका हो, वन भूमि कहलाता है। देखिए, जहाँ बहुत भयंकर वृक्ष हो, बहुत ज़्यादा हो, जिन्हें आप जंगल कहते हैं, वन कहते हैं। राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव अभ्यारण्य, आघेड़ निशी क्षेत्र, ये सब आते हैं वन भूमि में। इसके बाद में आता है कृषि भूमि। वह भूमि जिस पर मानव द्वारा फ़सलें उगाई जाती है, उसे क्या कहते हैं? कृषि भूमि कहते हैं। बंजर भूमि, बेकार पड़ी भूमि जिसे कृषि योग्य भूमि में नहीं बदला जा सकता, उसे बंजर भूमि कहते हैं, जैसे ऊँचे पर्वत, पथरीली भूमि, दलदल। फोर्थ आता है कृषि योग्य व्यर्थ भूमि। बेकार पड़ी वह भूमि जिसे कृषि योग्य क्षेत्र में बदला जाता है, कृषि योग्य व्यर्थ भूमि कहलाती है।
यानी जो भूमि बेकार पड़ी थी, उसे हमने कृषि वाले क्षेत्र में बदल दिया तो वो कृषि योग्य व्यर्थ भूमि होती है। चारागाह जहाँ पशुओं को चराया जाता है। उद्यान भूमि जिस पर फलदार वृक्ष उगाए जाते हैं, उसे उद्यान भूमि कहते हैं। अब कई बार क्या होते हैं, बच्चे बड़े भोले होते हैं। अब कोई बच्चा कहेगा, सर, मेरे घर में आम का एक पेड़ लगा रखा है मैंने। तो क्या वो वो भी उद्यान भूमि है क्या? ऐसे नहीं होता है, ऐसे उद्यान भूमि नहीं कहेंगे। एक बहुत बड़े क्षेत्र के अंदर जब पूरी तरह फल उत्पादन हो, उसको उद्यान भूमि कहा जाता है। एक आम का पेड़ उगाने से वो उद्यान भूमि नहीं बदल जाएगी वो। इसके बाद में आती है वर्तमान प्रतिभूमि। भूमि का उपजाऊपन बढ़ाने के लिए किसानों द्वारा एक या दो वर्षों के लिए खाली छोड़ी गई भूमि को वर्तमान प्रतिभूमि कहा जाता है। मित्रों, भूमि के उपजाऊपन को बढ़ाने के लिए यह भी एक बहुत महत्वपूर्ण तरीका होता है। पुरानी प्रतिभूमि, यदि किसी भूमि पर पाँच वर्षों तक कृषि नहीं की जाती, उसे पुरानी प्रतिभूमि कहते हैं। इन दोनों में डिफरेंस देखिएगा, वर्तमान प्रतिभूमि और पुरानी प्रतिभूमि। अन्य कार्यों में प्रयुक्त भूमि, ऊपर वर्णित भूमि उपयोगों को छोड़कर शेष सभी कार्यों में प्रयुक्त भूमि को इन वर्ग में रखा जाता है, जैसे मानव अधिवास, परिवहन, नहरें, उद्योग, दुकानें, खनन आदि में प्रयुक्त भूमि। तो इस प्रकार से ये भूमि के अलग अलग प्रकार हैं, उसके उपयोग के आधार पर, उसकी खुद की विशेषताओं के आधार पर। कृषि भूमि का हमारे लिए सर्वाधिक महत्व है, क्योंकि एक अनुमान के अनुसार विश्व के लगभग सत्तानवे परसेंट लोगों के भोजन का आधार कृषि ही है। कृषि भी दो प्रकार से की जाती है। किसान अपने परिवार के पालन पोषण के उद्देश्य से कृषि करता है, उसे जीवन का निर्वाह कृषि कहते हैं, और जिसमें परंपरागत कृषि उपकरणों का उपयोग अधिक होता है। भारत और राजस्थान के अधिकांश किसान इसी प्रकार की कृषि करते हैं। किसान द्वारा व्यापार के उद्देश्य से की गई कृषि को व्यापारिक कृषि कहा जाता है। अमेरिका और कनाडा जैसे देशों में किसान इसी प्रकार की कृषि करते हैं। यहाँ खेतों का आकार बड़ा होता है, जिससे आधुनिक कृषि उपकरणों की सहायता से भारी मात्रा में उत्पादन कर एक साथ बेच दिया जाता है। तो ये कृषि के प्रकार बता रहा है, और इसमें देखिए कोई ऐसी कोई नोट डाउन करने की आवश्यकता नहीं है आपको नोट्स में। ये आपके बेसिक क्लियर कर रहा है भूमि क्या है क्या नहीं है। तो देखिए किसान दो तरह से फसल उगाता है, एक तो अपने स्वयं के, जब उसका उद्देश्य केवल स्वयं के पर्पज से हो कि जीवन निर्वाह हो, तो वो एक वो तरीका है, और दूसरा है व्यवसायिक तरीके से कि उसको बेचा जा सके। Argentina, New Zealand, Australia, Denmark, Bharat आदि देशों की अर्थव्यवस्था में पशुपालन का योगदान भी अधिक है, इसलिए यहाँ चारागाहों का भी विशेष महत्व है।
कुछ भूमि का उपयोग प्राकृतिक और मानव द्वारा निर्मित जल स्रोतों से भी होता है, जैसे नदी, तालाब, झील, बाँध, कुआँ आदि। पीने, अन्य दैनिक उपयोग, सिंचाई आदि के लिए जल भी मानव की प्राथमिक आवश्यकताओं में से एक है। हमारी अर्थव्यवस्था को संबल देने के लिए कुछ भूमि का उपयोग खनन और उद्योगों के लिए भी किया जाता है। पर्यटन स्थलों के रूप में हमारे मनोरंजन के लिए पर्यावरण संरक्षण के उद्देश्य से वन्य जीव उद्यानों और अभ्यारण्य में भी कुछ भूमि का उपयोग किया जाता है। तो पशुपालन का भी है, किसानी का भी है, जो खेती होती है कृषि, उसका भी महत्व है, पशुपालन का भी महत्व है। स्वामित्व के आधार पर भूमि को निजी और सार्वजनिक भूमि में बांटा जा सकता है। निजी भूमि पर किसी व्यक्ति विशेष का अधिकार होता है, जबकि सार्वजनिक भूमि पर पूरे समुदाय का अधिकार होता है। बाग बगीचे, खेल का मैदान, चारागाह है, वन, जलीय क्षेत्र आदि सार्वजनिक भूमि के उदाहरण है, जिस पर समुदाय के सभी लोगों का समान अधिकार होता है। इसे साझा भू संपत्ति संसाधन भी कहा जाता है। चारागाहों पर पशुपालन तथा वनों से ईंधन की लकड़ी, फल, फूल, इमारती लकड़ी आदि उपलब्ध होने से इनका स्थानीय भूमिहीन लोगों के लिए विशेष महत्व है। तो मित्रों, भूमि भी दो प्रकार की, निजी और सार्वजनिक। अब मान लीजिए आपको घूमने जाना हो तो जो एक बाग बगीचा है या एक बाग बना हुआ है जो कि सार्वजनिक है, उसमें घूमने के लिए जाएँगे या आपके घर से सौ मीटर दूर आपके सामने एक घर है और उसने बड़ा अच्छा लोन लगा रखा है और वहाँ जाकर के घूमना शुरू कर देंगे। वहाँ उसके घर में जाके घूमेंगे तो वो जूते मारेगा। इसलिए आप कहाँ जाएँगे? सार्वजनिक जो एक पार्क बना होता है उस पे। तो यही निजी और सार्वजनिक भूमि का अंतर है। फिर देखिए एक डायग्राम बना हुआ है कि कृषि और शहरी परिवेश में भूमि उपयोग में अंतर। एक तरफ़ ये देखिए गाँव है। अब ये कह रहा है कि कौन सा गाँव का चित्र और कौन सा शहर का, ये आपने कैसे पता लगाया, कारण भी बताओ। तो ये बच्चों को बताने के लिए है कि भाई क्या कारण है कि इसमें से गाँव कौन सा लग रहा है, यही लग रहा है, ये वाला शहर लग रहा है। तो क्या अंतर देखे, तो आप इसमें खोजना आराम से बैठ के। नगर और गाँव के भूमि उपयोग में अंतर होता है। शहरों में भूमि का मूल्य गाँव की तुलना में अधिक होता है। नगर में अधिवासों व जनसंख्या का घनत्व अधिक और गाँव में कम होता है, यानी जनसंख्या घनत्व सिटी में अधिक होता है। कभी आपको अन्य गाँव शहर में जाने का मौका मिले तो वहाँ के भूमि उपयोग पर ध्यान दें और उन स्थानों के भूमि उपयोग के अंतर को पहचानने का प्रयास करें। भू आकृतियाँ और भू उपयोग। नीचे दिए गए चित्रों को ध्यान से देखिए। क्या भी ये पहला चित्र कौन सा है? मैदानी भाग है, दूसरा पहाड़ी भाग, तीसरा मरुस्थलीय भाग। तीनों भूभाग में भूमि उपयोग में अंतर देखा जा सकता है। मैदानी क्षेत्र में भूमि का उपयोग खेती के लिए अधिक होता है, पहाड़ी क्षेत्र में वन और मरुस्थलीय क्षेत्र में व्यर्थ भूमि अधिक होती है। वो जो बॉर्डर फ़िल्म का जो मैंने आपको डायलॉग बताया था, उसमें वो जो सामने वाला होता है सुनील सेठी के भैरव सिंह के सामने वाला, वो यही कहता है, चूँकि अब वो जैसलमेर के आसपास की वो होती है फ़िल्म की शूटिंग, और फ़िल्म में सीन भी वही है बॉर्डर का, भारत पाकिस्तान की लड़ाई का। तो वो दूसरा फौजी यही कहता है कि ये तो व्यर्थ है, क्या होता है यहाँ तो सांप पर ये निकलते हैं। तब सुनील सेठी सेठी जो है वो उसका विरोध करता है और क्या कहता है कि धरती मेरी क्या है, माँ है। इसी प्रकार आप नदी के किनारे, समुद्र किनारे, द्वीप, पठारी भूमि आदि के चित्रों को एकत्रित कीजिए और उनमें भू उपयोग में अंतर को देखिए और समझिए। एकत्रित किए गए चित्रों को एक चार्ट पर चिपकाकर कक्षा में लगाइए। ये स्कूल में पढ़ने वालों के लिए है, आप काट के मत चिपकाने लग जाना। अब देखिए, इसके बाद में है कि कृषि, उद्योग, आवास, परिवहन आदि कार्यों का विकास पर्वतीय क्षेत्रों की तुलना में मैदानी क्षेत्रों में आसानी से हो जाता है। किसका विकास? खेती भी इजीली है, उद्योग भी, इंडस्ट्री भी आराम से स्थापित होगी, लोगों का रहना भी इजीली होगा, परिवहन भी आराम से चलेगा। अब एक तो पहाड़ी एरिया में सड़क बनानी हो, एक मैदान में सड़क बनानी हो, कहाँ इजी होगी? जो मैदान है वही होगी। पठारी और पर्वतीय भूभाग असमतल होते हैं, इसलिए यहाँ मानवीय क्रियाकलाप का कम विकास हो पाता है। इन्हें प्राकृतिक परिस्थितियों के कारण पर्वतीय, पठारी और मरुस्थलीय भूमि पर कम जनसंख्या पाई जाती है। पर्वतीय भूमि का उपयोग सुरक्षा, पर्यटन, वन चारागाह विकास हेतु अधिक होता है। अब आता है भूमि उपयोग में परिवर्तन। किसी क्षेत्र का भूमि उपयोग मुख्यतः वहाँ किए जाने वाले आर्थिक क्रियाकलापों पर निर्भर करता है। समय के साथ साथ मानव के आर्थिक क्रियाकलापों में बदलाव आने से भूमि उपयोग भी बदल जाता है। आर्थिक क्रियाकलापों के अतिरिक्त क्षेत्र की जलवायु, स्थलाकृति, मृदा, खनिज, जल उपलब्धता और जनसंख्या वृद्धि आदि का भी भूमि उपयोग पर प्रभाव पड़ता है। अनुमान है कि प्राचीन समय में पृथ्वी का अधिकांश भाग वनों से ढका हुआ था, लेकिन वर्तमान में पृथ्वी के एक तिहाई से भी कम भाग पर वन बचे हैं। ये लाइन महत्वपूर्ण है, एक तिहाई से भी कम। मानव क्रियाकलापों और बढ़ती जनसंख्या के फलस्वरूप संपूर्ण विश्व में भूमि उपयोग में परिवर्तन हुए हैं। शहरों के निकटवर्ती ग्रामीण क्षेत्रों में सर्वाधिक भूमि उपयोग परिवर्तन देखा जाता है। कृषि भूमि शहर विकास के साथ साथ धीरे धीरे आवास, उद्योग, परिवहन आदि में परिवर्तित होती जा रही है। अब देखिए आगे क्या है कि ये देश के नाम है। भूमि उपयोग के अनुसार कुल भौगोलिक क्षेत्र का प्रतिशत। भारत में 60 परसेंट भूमि का उपयोग होता है कृषि में, 4 परसेंट चारागाह है, 23 परसेंट वन और अन्य उपयोग 13 परसेंट। जापान में 12 परसेंट कृषि के लिए और चारागाह दो और वन देखिए जापान में 67 परसेंट वन है। ऑस्ट्रिया 6 परसेंट खेती, छप्पन परसेंट चारागाह है और वन जो है चौदह परसेंट। कनाडा में पांच परसेंट पे खेती करते हैं, चार परसेंट पे चारागाह हैं, थर्टी नाइन परसेंट वन। ब्राजील के अंदर सिक्सटी सिक्स परसेंट वन और विश्व का, विश्व में 11 परसेंट भाग पे कृषि होती है 20 परसेंट भाग पे चारागाह है 31 परसेंट पे वन है और 38 परसेंट पे अन्य उपयोग होता है। तो इन देशों के कंपैरिजन में भारत में जो भूमि का उपयोग है वो कृषि के क्षेत्र में अधिक होता है। मरुस्थलीय और दलदली भूमि की उपयोगिता में भी परिवर्तन हो रहा है। पश्चिमी राजस्थान में इंदिरा गांधी नहर से मरुस्थलीय भूमि में व्यापक जो है भूमि उपयोग परिवर्तन हुआ है। जो भूमि पहले बेकार पड़ी रहती थी, वर्तमान में उसी भूमि का उपयोग कृषि, उद्योग, नहर, परिवहन, खनन, सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा संयंत्र लगाने में किया जा रहा है। यह भूमि उपयोग परिवर्तन का एक प्रत्यक्ष उदाहरण है। इस प्रकार विश्व के कुछ भागों में दलदली भूमि को सुखाकर उसे आवास और अन्य उपयोगों में लिया जा रहा है। कृषि भूमि का प्रतिशत विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्र का मात्र 11 परसेंट ही है। वन व घास के मैदानों का प्रतिशत भी घटकर 31 और 20 परसेंट रह गया है। तो ये विश्व में बता रहा है कि कृषि भूमि जो है वो केवल 11 परसेंट है और वन और घास के मैदान भी घट करके 31 और 20 परसेंट रह गया, जो भूमि उपयोग परिवर्तन के उदाहरण है। अतः समय और स्थान के अनुसार भूमि उपयोग लगातार बदलता रहता है। नीचे दिया गया आरेख आपको समझने में मदद करेगा। आएगा भी आगे। बदलते समय के साथ विश्व के सभी क्षेत्रों में भूमि उपयोग में परिवर्तन होता रहा है, क्योंकि जनसंख्या वृद्धि के साथ साथ आवास, कृषि उपयोग परिवर्तन, परिवहन आदि की आवश्यकता बढ़ती है, जिससे इनमें भूमि का उपयोग बढ़ता जा रहा है। लेकिन विश्व के कुल क्षेत्रफल को नहीं बढ़ाया जा सकता, इसलिए जब भी किसी एक कार्य के लिए भूमि उपयोग बढ़ता है तो किसी दूसरे कार्य का भूमि उपयोग कम हो जाता है। ये तो सीधा सा फैक्ट है। इसे ही भूमि उपयोग में परिवर्तन कहा जाता है। वनों को काट कर कृषि और चारागाहों का विकास करना, पहाड़ों को काटकर रास्ते बनाना, दलदलों को सुखाकर कृषि करना, समुद्र के तटवर्ती उथले क्षेत्रों में भराव करके नगरों का विकास और कृषि करना, खनन शुरू करना आदि भूमि उपयोग परिवर्तन के उदाहरण हैं। ये देखिए, भारत में भूमि उपयोग का जो है एक चार्ट दिया गया है। हालाँकि ये कोई आपके ऐसा कोई काम का नहीं है, लेकिन फिर भी इसको देख लीजिए। ये कुल भूमि का कितने परसेंट किस किसमें है, ये परसेंट बता रखे हैं। दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर। इधर ये संकेत हैं उन्नीस सौ पचास इक्यावन में जो है वो क्या है, ये रेड वाला जो है ये सत्तर इकहत्तर का, और फिर ये है नब्बे इक्यानवे और लास्ट वाला दो हजार आठ नौ का। तो ये वन जो है उन्नीस सौ पचास इक्यावन के अंदर क्या थे, सत्तर इकहत्तर में क्या हुए, नब्बे इक्यानवे में क्या हुए और दो हजार आठ नौ में क्या है। तो कृषि का भी इसी प्रकार से बता रखा है। तो कृषि का तो जो है थोड़ा सा कम हुआ है और वन जो है वो थोड़े बड़े हैं।
बंजर भूमि है, इसमें थोड़ी और कमी आई है, ये चारागाह है, ये अन्य उपयोग है। तो ये एक चार्ट है आपकी जानकारी के लिए। कोई ऐसा एग्जाम के दृष्टिकोण से कोई इतना कोई ये महत्वपूर्ण नहीं है, बस ये वाला जो है ये थोड़ा सा आपके लिए महत्वपूर्ण है कृषि का, क्योंकि सबसे ज्यादा कृषि होती है। भूमि का भारत में सबसे ज्यादा प्रयोग किसमें होता है? कृषि में ही होता है, साठ इकसठ परसेंट के आसपास। अब आता है भूमि अवनयन। उपजाऊ भूमि की गुणवत्ता, उपयोगिता और उत्पादकता में कमी आना भूमि अवनयन कहलाता है। इसे भू निम्नीकरण या भूमि की गुणवत्ता में कमी भी कहा जाता है। भूमि अवनयन प्राकृतिक व मानवीय दोनों कारणों से होता है, लेकिन मानवीय कारणों से होने वाला भूमि अवनयन वर्तमान में चिंता का विषय है। मानचित्र से स्पष्ट है कि विश्व का अधिकांश भाग मानव द्वारा भूमि के अविवेकपूर्ण उपयोग और अत्यधिक दोहन के कारण भूमि अवनयन की समस्या से ग्रसित है। ऐसी भूमि का उपयोग लगातार कम हो रहा है। इससे कृषि, वनस्पति और मानव विकास पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है। मानचित्र में भारत में भूमि अवनयन की स्थिति को देखिए। सामान्यतया भारत में भूमि अवनयन की समस्या देखी जाती है। आगे दिए गए मानचित्र को देखकर बताइए कि विश्व के किन भागों में भूमि अवनयन अधिक है और किन भागों में कम है। तो क्या है क्या ये अवनयन भूमि का? यानी भूमि की जो गुणवत्ता है, उपजाऊ भूमि की गुणवत्ता, उपयोगिता और उत्पादन में कमी आना ही क्या कहलाता है? भूमि अवनयन। तो अब ये कहां कहां है? अब देखिए विश्व में मृदा अवनयन से प्रभावित क्षेत्र कौन कौन से हैं। तो सबसे ऊपर जो ज्यादा रेड डार्क हैं वो है गंभीर स्थिति वाले, चिंतनीय स्थिति वाले, स्थिर स्थिति वाले और वनस्पति रहित क्षेत्र। तो आप इसमें देखिएगा भारत की स्थिति क्या है। भारत में ये जो पश्चिम की तरफ जो आप देख रहे हैं पूरा, इसमें राजस्थान का भी हिस्सा है और पश्चिम की तरफ का जो है ये गंभीर स्थिति वाले क्षेत्र हैं। और भारत के जो ऊपर की तरफ उत्तर और उत्तर पूर्व और पूर्वी साइड का जो कुछ हिस्से हैं ये हैं स्थिर स्थिति वाले। यहाँ स्थिर है, कोई अवनयन नहीं, लेकिन पश्चिम की स्थिति बहुत खतरनाक हो रही है। तो ये बाकी विश्व की भी स्थिति है। अब देखिए क्या क्या कारण होते हैं भूमि अवनयन के। मृदा का अपरदन होता है, मृदा में लवणता में वृद्धि, अत्यधिक खनन, अति पशुचारण, नहरी जल का रिसाव, मरुस्थलीकरण, अधिक सिंचाई, वनों की कटाई, विकासात्मक कार्य, शहरी ठोस कचरा और औद्योगिक अपशिष्ट, रासायनिक खाद और कीटनाशकों का उपयोग। तो ये कई कारण हैं जिनसे भूमि की उपयोगिता जो है उसका जो गुण है वो घट रही है, भूमि का अवनयन हो रहा है। अब ये देखिए कई डायग्राम के माध्यम से बता रहा है ये कैसे कैसे भूमि जो है उसका अवनयन हो रहा है। सड़क निर्माण हेतु पहाड़ों की कटाई की जा रही है, अत्यधिक खनन, मृदा का कटाव, औद्योगिक अपशिष्ट, जल रिसाव की समस्या, रासायनिक खाद और कीटनाशकों का प्रयोग।
फिर है वनों की कटाई, अत्यधिक भूजल दोहन का प्रभाव, जनसंख्या और अधिवासियों का बढ़ना, अनियंत्रित पशुचारण, मरुस्थल का विस्तार। तो ये हैं जिनकी वजह से भूमि का अवनयन हो रहा है। क्या आप जानते हैं भारत का सबसे बड़ा महानगर मुंबई प्रारंभ में सात द्वीपों पर बसा था। बाद में इन द्वीपों के बीच के कम गहरे समुद्री भाग को मलबा डालकर भर दिया गया, जिस पर वर्तमान महानगर का विकास हुआ है। तो इस तरह से इसका निर्माण हुआ, इस महानगर का विकास, कि पहले जो मुंबई है वो सात द्वीपों पे बसा हुआ था, तो बीच में जो कम गहरा समुद्री भाग था उस पर मलबा डाल दिया, तो जिस पे महासागर जो वर्तमान महानगर का निर्माण। तो आज भी थोड़ी बहुत भी अगर समुद्र का तल बढ़ने लगे तो पूरी मुंबई, अगर बाढ़ आए तो पूरी मुंबई के डूबने का खतरा हो जाता है। नीदरलैंड का उत्तरी पश्चिमी भाग समुद्र तल से लगभग एक मीटर ऊंचा है, जो ज्वार के समय डूब जाता है। इस समस्या से बचने के लिए समुद्र और स्थल के मध्य एक कृत्रिम बांध बनाया गया है और बांध द्वारा ऐसी सुरक्षित भूमि को यहाँ क्या कहते हैं? पोल्डर कहते हैं। तो ये आपके लिए क्वेश्चन बन गया कि पोल्डर किसे कहते हैं। अब आता है भूमि संरक्षण। भूमि संरक्षण से तात्पर्य भूमि की गुणवत्ता में आ रही कमी को रोककर उसे हमेशा के लिए सुरक्षित करना है। सभी जीव भूमि पर ही अपनी सारी आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं। स्वयं मानव से लेकर मृत्यु तक, जन्म से लेकर के मृत्यु तक अपने सभी क्रियाकलाप भूमि पर ही संचालित करता है। इसलिए भूमि अवनमन को रोकना आज की महत्वपूर्ण आवश्यकता है। बढ़ती हुई जनसंख्या के लिए भोजन, पशुओं के लिए चारागाह, कृषि संबंधी उद्योगों के लिए कच्चा माल आदि सभी भूमि की गुणवत्ता पर निर्भर करते हैं। भूमि संरक्षण के लिए मृदा अपरदन को कम करना, अवैधानिक खनन और स्थानांतरित कृषि पर रोक लगाना, वृक्षारोपण करना, मरुस्थलीकरण को रोकना, अति पशुचारण पर नोर रोक, नहरों के रिसाव को कम करना, औद्योगिक अपशिष्ट और शहरी ठोस अपशिष्ट का उचित निपटान करना, कृषि के लिए जैविक खाद का उपयोग करना, जन जागरूकता फैलाना आदि उपाय करना अत्यंत आवश्यक है। तो देखिए, ये मरुस्थलीकरण के बढ़ने जो रोकने के लिए लगाए गए पंक्तिबद्ध वृक्ष, ताकि मरुस्थलीकरण को रोका जा सके, यानी मरुस्थल का विस्तार। भूमि संरक्षण सरकारी और व्यक्तिगत दोनों स्तर पर किया जा सकता है। पश्चिमी राजस्थान में मरुस्थल के विस्तार को रोकने के लिए जोधपुर में केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान केंद्र काजरी की स्थापना की गई है। यह आपसे पूछ सकता है, फुल फॉर्म भी पूछ सकता है ये काजरी। तो क्या है इसका उद्देश्य? पश्चिमी राजस्थान में मरुस्थल के विस्तार को रोकने के लिए जोधपुर में केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान केंद्र काजरी की स्थापना की गई है। कहाँ? जोधपुर में। काजरी का कार्य मरुस्थल में पेड़ पौधों, चारागाह, पशु, जल और मृदा का संरक्षण कर मरुस्थल की पारिस्थितिकी को बनाए रखना है। तो ये आपका चैप्टर होता है कंप्लीट।
अब कुछ क्वेश्चन है, ये कुछ फैक्ट है, देख लेते हैं। उबड़ खाबड़ मतलब ऊंचा नीचा, चारागाह है, पशुओं के चरने का स्थान, और वानिकी पेड़ पौधों और वनों से संबंधित, उसे वानिकी कहते हैं। अवनयन प्राकृतिक गुणवत्ता में कमी, उन्नयन उत्तरोत्तर वृद्धि। तो ये एक दूसरे के एक प्रकार से विपरीत है, अवनयन और उन्नयन। उन्नयन होता है वृद्धि करना लगातार, और अवनयन होता है लगातार उसकी गुणवत्ता में कमी होना। सबसे पहला है पोल्डर किस देश में पाए जाते हैं? अब देखिए इतने बड़े चैप्टर में से इसने एक पॉइंट निकाल लिया ये क्वेश्चन पूछने का, तो इस तरह से क्वेश्चन बनते हैं। क्या होगा? नीदरलैंड। वह भूमि जिस पर फलदार वृक्ष उगाए जाते हैं उसे क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? उद्यान भूमि कहते हैं। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पश्चिमी राजस्थान में मरुस्थल के विस्तार को रोकने के लिए कहां काजरी की स्थापना की गई, यह आपको कमेंट करके बताना है उस स्थान का नाम। मानव क्रियाकलापों और बढ़ती जनसंख्या के फलस्वरूप संपूर्ण विश्व में किसके उपयोग में परिवर्तन हुए हैं, यह कमेंट करना है। कृषि योग्य भूमि की गुणवत्ता, उपयोगिता और उत्पादकता में कमी आना ही क्या कहलाता है? भारत का सबसे बड़ा महानगर कौन सा है जो प्रारंभ में सात द्वीपों पर बसा था? तो ये चारों क्वेश्चन के जवाब आपको कमेंट करके बताने हैं। बाकी इनको भी आप सोल्यूशन करें कि भूमि उपयोग क्या होता है, ये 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 जो है इनको भी सोल्व करें। कमेंट आपको इन चार क्वेश्चन का करना है और जो आपसे वीडियो में शुरू में पूछा था उसका जवाब आपको कमेंट करके बताना है। इसके अलावा दोस्तों नेक्स्ट चैप्टर जो हम पढ़ेंगे वन और वन्य जीवन का पढ़ेंगे। और मित्रों बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, वनों के प्रकार कौन से हैं, कैसे वन्य जीवन के बारे में, इतना ज्यादा महत्वपूर्ण चैप्टर है, आपके आगे के चैप्टर का नींव है ये चैप्टर जो है। तो नेक्स्ट चैप्टर हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो आज के वीडियो में इतना ही। और सेवंथ की बुक आपकी जल्दी कंप्लीट होने वाली है, दो तीन चैप्टर हैं, ये दो तीन दिन के अंदर कंप्लीट हो जाएंगे, फिर आपकी एट्थ क्लास स्टार्ट हो जाएगी। बहुत महत्वपूर्ण है उसमें। तो आज इतना ही, और वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर भी किया कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।